Hello और welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान, आपकी दोस्त और होस्ट फॉर Social Science, आज आपके लिए लेकर आई हूँ Resources and Development का कंटिन्यूड वीडियो। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हमको resource planning की ज़रूरत है और कैसे हमको resource planning करनी चाहिए या फिर की जाती है या कंजर्वेशन क्यों किया जाता है, ये सब कुछ हम समझेंगे। इसके पुराने वाले वीडियोस में हमने बहुत अच्छे से समझा, बहुत अच्छे से जाना कि यार रिसोर्सेज जो है वो काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड है, है ना, और जिस हिसाब से हमने उनका उपयोग किया है तो अब तो वो लिमिटेड होने की कगार पे आ गए हैं, है ना। और ऐसा देखा भी गया है, जैसे अगर इंडिया की बात करें, ठीक है, इंडिया की अगर हम बात करें ना तो हमारे यहाँ पे रिसोर्सेज ना काफ़ी ज़्यादा डाइवर्स हैं। डाइवर्स है मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दो रिसोर्स है या एक दो तरीके की चीज़ें हैं, हमारे यहाँ पे बहुत सारे तरीके की चीज़ें हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी है, है ना। लेकिन दिक्कत सिर्फ इतनी है कि यूनिफॉर्म नहीं है। कहीं किसी स्टेट में कोई सी चीज़ ज़्यादा है तो दूसरे स्टेट में वही चीज़ कम है, किसी स्टेट में वही चीज़ ज़्यादा है तो दूसरे स्टेट में वही चीज़ कम है, कहीं पे विंड ज़्यादा है तो कहीं पे वाटर की अवेलेबिलिटी कम है, कहीं पे वाटर ज़्यादा है तो कहीं पर आ, कुछ दूसरी चीज़ की अवेलेबिलिटी कम है या इंफ्रास्ट्रक्चर कम है या टेक्नोलॉजी कम है या फिर कोई बैकवर्ड ही निकल गया स्टेट, है ना, कहीं पे मिनरल्स ज़्यादा है तो कहीं पर विंड एनर्जी नहीं है, है ना। तो <clears throat> ऐसा सब कुछ जो है वो काफ़ी ज़्यादा अनइक्वल है, ठीक है। लेकिन लोग जो है उनको तो सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है ना, है ना। तो इसीलिए ये जो रिसोर्स है इसकी प्लानिंग करना ज़रूरी है कि कहाँ पे कितना रिसोर्स मिल रहा है, कहाँ पे उस रिसोर्स की एब्सेंस है, अगर ये चीज़ यहाँ पे ज़्यादा मिल रही है तो फिर ये चीज़ दूसरी जगह पर कैसे पहुँचाई जा सके, है ना। तो ये सारी चीज़ें कब कर पाएंगे, जब रिसोर्स जो है वो प्लान्ड तरीके से यूज़ हो सके। क्लियर है, है ना। तो अब इंडिया की अगर हम बात करें पर्टिकुलरली, तो इंडिया में resource planning हमारा जो पहला फाइव ईयर प्लान जो था इंडिपेंडेंस के बाद का सबसे पहला फाइव ईयर प्लान, तभी से हमने resource planning हमारी शुरू कर दी थी। अभी resource planning कैसे की जाती है, तो ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, मतलब तीन स्टेप में अगर देखा जाए तो इसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहले तो ये आइडेंटिफाई करना या इन्वेंट्री करना कि कहाँ पे कौन सा रिसोर्स मिल रहा है, है ना, कि भैया राजस्थान में ये रिसोर्स इतना है, महाराष्ट्र में ये रिसोर्स इतना है, राजस्थान में ये कमी है, महाराष्ट्र में ये कमी है, एमपी में ये ज़्यादा है, ये कम है, यहाँ पर ये ज़्यादा है, ये कम है, ठीक है। तो ऐसे सभी लोगों, सभी सारे के सारे स्टेट का, सारे के सारे एरिया का डेटा निकालना कि यहाँ पे ये चीज़ इतनी है, इतनी चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये सबसे पहली स्टेप हो जाएगी। जब ये चीज़ पता हो जाएगी तो दूसरी स्टेप में हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी स्किल्स वगैरह लगा के ये देख सकते हैं कि कहाँ पर कितना काम करना है, ठीक है, कि भैया यहाँ पर ये डेवलपमेंट कराने की ज़रूरत है, यहाँ पर ये डेवलपमेंट कराने की ज़रूरत है, यहाँ पर इसको ऐसे ठीक करने की ज़रूरत है, यहाँ पर इसको ऐसे ठीक करने की ज़रूरत है। मतलब मैपिंग, जो भी प्लॉटिंग वगैरह करके आ, सारा कुछ सर्वेइंग वगैरह करके इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखा जा सकता है, ठीक है। तीसरी चीज़ फिर फाइनली जब ये सारी चीज़ें हो जाएगी ना, स्टेट वाइज समझ में आ जाएगा, तो उसको ओवरऑल नेशनल डेवलपमेंट प्लान से मैच करना कि अच्छा इस इन ये अगर तरीका हम अपनाते हैं तो ओवरऑल हमारा नेशनल डेवलपमेंट होगा कि नहीं होगा, है ना, या ओवरऑल हमारे नेशनल डेवलपमेंट प्लान के अकॉर्डिंग हम चल पाएंगे कि नहीं चल पाएंगे, है ना, क्योंकि ओवरऑल देखा जाए तो का तो पूरी कंट्री के हिसाब से ही देखा जाएगा ना, किसी स्टेट के हिसाब से तो देखा जाएगा नहीं, है ना। क्लियर है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इस तरीके से जो है वो थोड़ा सा काम यहाँ पर किया जाता है। तो इसको हम पढ़ लेते हैं। India has enormous diversity in the availability of resources. India के ऊपर, इंडिया के पास में जो रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा है, एकदम इनॉर्मस है। There are regions which are rich in certain type of resources but are deficient in some other. ठीक है, बहुत सारे रीजन्स ऐसे हैं जहाँ पर बहुत रिच है रिसोर्सेज, वहीं पर दूसरे रीजन्स ऐसे हैं जहाँ पर रिसोर्सेज रिच नहीं है, ठीक है। This calls for balance resource planning at national, state, regional and local level. इसी की वजह से ये जो अनयूनिफॉर्मिटी है, है ना, मतलब यूनिफॉर्मिटी नहीं है, इसी के कारण से resource planning की ज़रूरत है, रिसोर्स को प्लान तरीके से यूज़ करने की ज़रूरत है हर जगह पर। जब लोकल लेवल पे होगा, है ना, मतलब घर से शुरू करेंगे तभी वो उभर के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दिखेगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जब आएगा तभी वो उभर के क्या आएगा, अपना स्टेट लेवल पे आएगा, स्टेट लेवल पे जब होगा, सारे के सारे स्टेट जब अच्छे से करेंगे तो वो नेशनल लेवल पे दिखेगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम करने की ज़रूरत है, रिसोर्स को प्लान करने की ज़रूरत है कि कैसे इनको यूज़ करना है। अब इंडिया में resource planning अगर हम देखें तो ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है जो कि इन्वॉल्व करती है ये वाले स्टेप। सबसे पहला तो आइडेंटिफाई करना और रिसोर्स को इन्वेंट्री करना across the regions of the country, है ना, कि कौन से रीजन में क्या चीज़ कितने अमाउंट में अवेलेबल है। दूसरा ये कि एक इवॉल्व करना, evolving a planning structure endowed with appropriate technology, skill, institutional setup for implementing resource development plan. अब हमने प्लान किया कि यहाँ पर इस चीज़ की कमी है तो भैया यहाँ से इसको मंगवा लेंगे, यहाँ पर ये चीज़ ज़्यादा है तो यहाँ से इसको वहाँ भेज देंगे। अब इनके लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत लगती है, यहाँ पे स्किल्स की ज़रूरत लगेगी, टेक्नोलॉजी की ज़रूरत लगेगी, इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत लगेगी। तो इसको भी मैप करना ज़रूरी ज़रूरी है, इसका भी प्लानिंग स्ट्रक्चर निकालना ज़रूरी है कि ये जो हमने प्लान बनाया है इसको इम्प्लीमेंट आखिर किस तरीके से किया जाएगा। समझ आई बात। और तीसरा ये कि इसको मैच करो, matching the resource development plan with overall national development plan. ये जो resource development प्लान है हर स्टेट का बन के आएगा, ये ओवरऑल नेशनल डेवलपमेंट प्लान से मैच कर पाएगा या हमारा नेशनल डेवलपमेंट हो पाएगा नहीं हो पाएगा, किस हिसाब से करना है, तो वो एक मद्देनज़र यही रखना है कि नेशनल जो है वो डेवलपमेंट हो, ठीक है। तो जब वो वही चीज़ रहेगी दिमाग में तो उसी हिसाब से सारी की सारी चीज़ें प्लान हो पाएंगी। तो इस तरीके से बेसिकली देखा जाए तो रिसोर्स को प्लान किया जाता है। क्लियर है।
अब ऐसा ये भी देखा गया है कि इसका जो है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन है, है ना। अब ये ये चीज़ कब अच्छे से हो सकती है, जब हर कोई अपना काम ईमानदारी से करे, है ना। पता चल रहा है मैपिंग वगैरह करने जा रहे हैं, वहाँ पे रिसोर्स ढूँढने जा रहे हैं, तो सोच रहे हैं कि अपन ही धंधा कर लो और ब्लैक में ही वहाँ पे काम शुरू कर दिया, तो ये गलत है, ठीक है। लोगों को अपनी जिम्मेदारी समझनी पड़ेगी कि अपने देश की बात है, आने वाले जनरेशन की बात है, तो इसको ईमानदारी से करना है। तरीके तो ये हैं, तरीके मालूम है, अब इसको इम्प्लीमेंट कैसे अच्छे से करना है ये इंसान की नीयत के ऊपर डिपेंड करता है, जो कि अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पर अगर नहीं करोगे तो पाप लगेगा, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, आप देश के रिसोर्स को ख़राब कर रहे हो, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। साथ ही साथ ये भी देखा गया है कि सिर्फ रिसोर्स का होना इज़ नॉट सफिशेंट, कि आपके यहाँ पे बहुत कोल है, आपके यहाँ पे खूब गोल्ड है, आपके यहाँ पर खूब बड़ी बड़ी माइंस है, आपके यहाँ पे खूब विंड एनर्जी है, खूब बढ़िया हवाएं चलती है, है ना। सिर्फ ये होना काफ़ी नहीं है, इसके साथ साथ में appropriate technology, appropriate skill, appropriate institution की भी ज़रूरत है, जहाँ पर हम इनको आ, तब्दील कर सकते हैं कि इन रिसोर्सेज से हम अपना फ़ायदा निकाल सकें या इनको यूज़ कर सकें, है ना। मान लो खूब कोयला है, मालूम ही नहीं इसको कैसे यूज़ करते हैं, मान लो खूब लकड़ियां हैं, मालूम नहीं कैसे यूज़ करते हैं, है ना, सारी चीज़ें हैं लेकिन मालूम नहीं, टेक्नोलॉजी नहीं है। अभी जैसे देखा गया कि हमारे यहाँ पर जो फॉरेन लोग आए थे या फिर जो बाहर के लोग आए थे, वो हमारे यहाँ के मिनरल्स, हमारे यहाँ के रिसोर्सेज को ही देखते हुए अट्रैक्ट होते हुए आए थे। अब वो हमारे यहाँ के रिसोर्स मिनरल्स कब एक्सप्लॉइट कर पाए, जब उनके पास में टेक्नोलॉजी थी, ठीक है, उनके पास में ज़्यादा समझ थी एज़ कंपेयर टू जितनी हमारे पास में थी। तो वो क्या करते थे, वो अपने तरीके से उन्होंने टेक्नोलॉजी लगा लगा के लगा लगा के अपने यहाँ से आयरन और सारे फलाना फलाना चीज़ें जो है वो भर भर के ले लेके गए और अपनी अपनी कंट्रीज़ में उन्होंने डेवलपमेंट किया। क्यों कर पाए? क्योंकि उनके पास में टेक्नोलॉजी थी, उनके पास में स्किल्स थी, ठीक है। तो इंडिया में भी इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि हमारे पास में अभी भी इतना तो रिसोर्सेज ये हमारे ले गए, लेकिन फिर भी हमारे पास में है, भगवान की दया से, हमारी नीयत साफ थी तो हमारे पास में रखा है, बचा है अभी भी। लेकिन उसमें भी अगर हम अभी भी दिमाग नहीं लगाएंगे तो फिर उस चीज़ का होने का मतलब नहीं है। तो हमको इंस्टीट्यूशन, स्किल्स और अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजी की भी ज़रूरत है ताकि हम इन रिसोर्सेज को सही तरीके से यूज़ कर सकें, है ना। आज हमारी ज़रूरतें भी इसमें से पूरी हो जाएं और हम बचा कर भी रखें कि आने वाली जनरेशन्स का भी काम हो जाए। क्लियर है, समझ में आया कि नहीं आया, है ना। तो इन रिसोर्सेज को यूज़ तो करना है, साथ साथ में इनको कंजर्व भी करना है, ठीक है, यूज़ भी करना है। अगर टेक्नोलॉजी सही रहेगी, स्किल सही रहेगी, नीयत सही रहेगी, तभी तो हम इसको कंजर्व भी कर पाएंगे, क्योंकि आने वाली जनरेशन के लिए भी बचाना है ना, ठीक है। तो कंजर्व करने की ज़रूरत है। क्यों कंजर्व करने की ज़रूरत है? क्योंकि इरेशनल कंजम्पशन और ओवर यूटिलाइजेशन जो हो रहा है रिसोर्सेज का, उसके कारण से सोशो इकोनॉमिक या फिर इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स जो है वो आ सकती हैं, वो प्रॉब्लम्स जो है वो देखने को मिल सकती हैं। क्लियर है, समझ में आ रहा है? Irrational consumption and over utilization of resources may lead to Social economic and environmental problems, क्योंकि जैसे कोई कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते जाएंगे, दूसरे को मिलेगा नहीं, है ना, ये प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। गांधी जी का ऐसा मानना है कि बहुत रिसोर्सेज है हमारे पास में, ठीक है, लोगों की ज़रूरतों के लिए बहुत कुछ है, लेकिन लोगों के लालच के लिए अगर बात हो रही है तो फिर हमारे पास में कुछ भी नहीं है, है ना। देयर इज़ टू मच या there is enough for everybody's need but not for everybody's greed, ठीक है, सबके लालच के लिए हमारे पास में नहीं है, लोगों की ज़रूरत के लिए हमारे पास में भरपूर रिसोर्सेज है, है ना। तो हमको क्या करना है, मास प्रोडक्शन के बजाय, मास प्रोडक्शन के बजाय हमको क्या करना है, प्रोडक्शन बाय मासेस पे ध्यान देना है, ठीक है, कि बहुत बहुत सारा प्रोड्यूस कर करके रख ले, बहुत बहुत सारा इकट्ठा कर करके रख ले, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है, ऐसे काम नहीं चलेगा। हमको क्या करना है, हमारे लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाए, उससे हमको फ़ायदा होगा। क्लियर है, समझ में आया? तो रिसोर्सेज की प्लानिंग करना क्यों ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी है, है ना। रिसोर्स की प्लानिंग कैसे होती है इंडिया में, इस तरीके से होती है, और इन रिसोर्सेज को कंजर्व करने की क्यों ज़रूरत है ये भी हमने जाना। हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे या जो हमारे नेशनलिस्ट लीडर्स थे वो काफ़ी अच्छे से इन चीज़ों को समझते थे, क्योंकि उन्होंने देश दुनिया को देखना शुरू कर दिया था, है ना। काफ़ी क्लोजली वो लोग इन सारी चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे थे, ठीक है। तो उनका भी यही मानना था कि हमारे रिसोर्सेज को सही तरीके से चलाने की ज़रूरत है, तभी हमारी आने वाली जनरेशन, हमारी आने वाली पुश्तें भी इनको अच्छे से यूज़ कर पाएंगी। क्लियर है, समझ में आ गया कंजर्वेशन क्या है, क्यों है, कैसे है, प्लानिंग कैसे की जाती है, ठीक है। इसी तरीके से Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पे, यूट्यूब पर, हर जगह सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। बढ़िया से आप देख सकते हो। हिंदी मीडियम चैनल भी बन चुका है, NTSC olympiad, English medium, Hindi medium, kindergarten से ट्वेल्थ तक सब कुछ हमारे यहाँ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। बढ़िया बैठ के आराम से बहुत बहुत सारी अच्छे से पढ़ाई करो, चीज़ों को समझो और अपनी रियल लाइफ में अडॉप्ट करने की कोशिश करो। इसके पहले वाले वीडियोस भी आप देख सकते हो, आने वाले वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे। दो वीडियोस दिखाकर हम कोई सब्सक्रिप्शन पैकेज की आपसे डिमांड नहीं करेंगे। आप सिर्फ और सिर्फ बढ़िया अच्छे से अपनी लाइफ में पढ़ाई करो और खूब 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 सारा बढ़िया से एक्सेल करो। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।